प्रश्न है, एक त्रिभुज के अंतः कोण क्रमशः थ्री एक्स अंश, दो एक्स प्लस बीस अंश तथा पांच एक्स माइनस चालीस अंश हैं। सिद्ध कीजिए यह एक समबाहु त्रिभुज है। तो एक त्रिभुज है जिसके तीनों कोण यहाँ पे दिए गए हैं। आपको यह सिद्ध करना है कि यह एक समबाहु त्रिभुज है। तो दोस्तों, अगर इसके कोण हमें ज्ञात हो जाते हैं और तीनों कोण 60-60 अंश के आते हैं तो ये सिद्ध हो जाएगा कि यह एक समबाहु त्रिभुज है। तो सबसे पहले हम इसके तीनों अंतः कोणों को ज्ञात करेंगे। यहाँ देखिए थ्री एक्स अंश दिया गया है तो हम x का मान निकाल लेंगे। उसके बाद में यहाँ पे x का मान रखेंगे, उसके बाद तीन से गुणा कर देंगे, जो आएगा ये कोण हो जाएगा। फिर इसी तरह यहाँ x का मान रख करके हम इस कोण को निकाल लेंगे, फिर यहाँ x का मान रख करके हम इस कोण को भी निकाल लेंगे। अगर तीनों कोण 60-60 अंश के आते हैं तो इसका मतलब होगा कि यह एक समबाहु त्रिभुज है। तो आइए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम एक त्रिभुज का चित्र बनाएंगे। चलिए एक त्रिभुज का चित्र बना रहे हैं। चलिए यह एक, यह एक त्रिभुज है, इसका नामकरण कर देते हैं ए बी सी। ये कोण ए है, ये कोण बी है और ये कोण सी है। तो क्या दिया गया है, कोण ए बराबर थ्री एक्स अंश, कोण बी बराबर दिया गया है दो एक्स प्लस बीस अंश, दो एक्स प्लस बीस अंश, और कोण सी बराबर दिया गया है, कोण सी बराबर पांच एक्स माइनस चालीस अंश। तो ये सब इस त्रिभुज के तीनों अंतः कोण हैं। दोस्तों, हम जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग 180 अंश होता है। हम उसी के सहयोग से यहाँ x का मान निकालेंगे और यहाँ x का मान रख देंगे, बस उसके बाद तीनों का अंतः कोण हमें प्राप्त हो जाएंगे। तो चलिए हम लिखते हैं, हम जानते हैं, हम जानते हैं, जानते हैं कि क्या जानते हैं, कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी, इन तीनों कोणों को अगर जोड़ दिया जाए तो इसका मान कितना आएगा, 180 अंश आएगा। अब चलिए यहाँ कोण ए, कोण बी, कोण सी का मान रखते हैं। कितना है कोण ए बराबर थ्री एक्स अंश, थ्री एक्स अंश को हम छोड़ दे रहे हैं, इसका मात्रक छोड़ दे रहे हैं, अभी आखिरी में हम इसका मात्रक लिख लेंगे। प्लस कोण बी बराबर कितना है, दो एक्स प्लस बीस, दो एक्स प्लस बीस।
कोण सी कितना है? पाँच एक्स माइनस चालीस और इधर दाएँ पक्ष में बराबर एक सौ अस्सी अंश। अब यहाँ हम हल करेंगे तो थ्री एक्स प्लस ये ब्रैकेट खोलेंगे तो दो एक्स प्लस बीस प्लस से ये भी ब्रैकेट खोलेंगे तो वही आएगा पाँच एक्स माइनस चालीस बराबर एक सौ अस्सी अंश को छोड़ दे रहे हैं। चलिए थ्री एक्स और दो एक्स, पाँच एक्स और ये पाँच एक्स सब जुड़ जाएँगे तो हो जाएगा दस एक्स। और ये जो संख्याएँ हैं ये आपस में जुड़ेंगी घटेंगी तो प्लस बीस है और ये माइनस चालीस है तो आएगा माइनस बीस बराबर इधर एक सौ अस्सी। अब दस एक्स को यहीं पे रोकेंगे, दस एक्स बराबर एक सौ अस्सी, ये उधर चला जाएगा तो हो जाएगा प्लस बीस, पक्षांतर करेंगे तो इसका चिन्ह बदल जाएगा। तो दस एक्स बराबर एक सौ अस्सी और बीस कितना हो जाएगा दो सौ, तो x बराबर क्या हो जाएगा दो सौ। इस दस को जब उधर ले जाएँगे तो यहाँ बीच में गुणा का चिन्ह था तो ये भाग में बदल जाएगा, दस हो जाएगा बटे दस, दो सौ बटे दस, तो दो सौ को दस से भाग देंगे तो क्या आएगा, x बराबर आएगा बीस, यानी x बराबर आया बीस। अब यहाँ सब x का आप मान रख दीजिए, उसके बाद कोण ए, कोण बी और कोण सी का मान मालूम हो जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पे रखते हैं। तो त्रिभुज के तीनों अंतःकोण, अंतःकोण, तो त्रिभुज का जो पहला कोण था कोण ए, ए बराबर कितना था थ्री एक्स अंश, थ्री एक्स अंश। तो चलिए यहाँ मान रखते हैं थ्री एक्स बराबर कितना आया है बीस आया है, तो तीन गुणे बीस बराबर साठ, तो क्या आया साठ अंश आया। कोण बी, कोण बी कितना था दो एक्स प्लस बीस, दो एक्स प्लस बीस अंश। अब यहाँ मान रखेंगे तो दो गुणे एक्स कितना है बीस प्लस बीस, ये सब ब्रैकेट में था, चलिए ब्रैकेट में कर दे रहे हैं। तो दो गुणे बीस हो जाएगा चालीस, चालीस और बीस साठ, तो हो गया साठ अंश। अब कोण सी निकालेंगे, चलिए कोण सी हम यहाँ पे निकाल ले रहे हैं। तो कोण सी बराबर कितना है पांच एक्स माइनस चालीस अंश। अब यहाँ x का मान रखेंगे तो पांच गुणे x कितना आया है बीस माइनस चालीस अंश, तो बीस पंजे सौ, माइनस चालीस अंश। तो सौ में से चालीस गए तो क्या बचा? साठ अंश। तो आप देखिए तीनों कोण, देखिए कोण ए साठ अंश आया, कोण बी भी साठ अंश आया और कोण सी भी साठ अंश आया। तो अतः इस त्रिभुज के तीनों अंतःकोण समान हैं और साठ अंश के हैं। तो इस तरह का त्रिभुज क्या कहलाता है? समबाहु त्रिभुज कहलाता है। अगर किसी त्रिभुज के तीनों अंतःकोण बराबर हों और प्रत्येक कोण साठ साठ अंश का हो तो वो कैसा त्रिभुज होता है? समबाहु त्रिभुज होता है। तो इसे लिख सकते हैं, अतः यह एक समबाहु समबाहु त्रिभुज है। क्यों है? क्योंकि इसके तीनों अंतःकोण समान है और साठ साठ अंश के हैं। तो इस तरह से दोस्तों मेरा ये वीडियो अगर आपको समझ में आया है तो आप लाइक करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल GYAN KA SAGAR को आप सब्सक्राइब करिए। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। इसी के साथ कहते हैं जय हिंद, जय भारत।